एपिसोड की शुरुवात में हमें टीवी के ओपर एक साइकिक दिखाए जाती है जो कि एक आदमी का माइंड रीड करने के साथ ही उसके बारे में सभी बाते बता रही थी लेकिन जितनी भी बाते उसने उस आदमी के बारे में बाता ही थी वो सभी गलत निकलती है और शोखत्म होने पर सभी लोग बात करने लगते हैं ये एक साइकिक नहीं बलकि एक डोंगी है क्योंकि वो सही से माइंड रीड नहीं कर पा रही थी साथ ही उसकी सभी बताई गई भते भी जूट साबित होती है जिसके चलते वो साइकिक टैक्सी लेनी के साथ ही अपने घर जाने लगती है और टैक्सी ड्राइवर भी उससे देखने के साथ ही पैचान जाता है क्योंकि उसने भी उससे टीवी पर देखा था जिसके चलते वो तो साइकिक से पूसरे लगता है क्या आपके अपास सुच्चBERुच wors से लिएगर तुम्हें मरना नहीं है तो जल से जल यहां से चले जाओ सीनशयफ्ट होता है अर हम लोगों को उक्लारो दिखाया जाता है जो कि अब पुरी तरह से टर्बो ग्रैनी के अंदर ट्रांस्वाम हो चुका था और वो अब मॉमो को खाने ही वाला था और तबी टर्बो ग्रैनी को एक कीला कर लगती है जिस वज़े से वो सीधा पानी के अंदर गिरती है और इस कील को उसी साइकिक ने फेका था और ये टर्बो ग्रैनी अब साइको के उपर अटैक करने की कोशिश करने लगती है लेकिन साइको के पास आने के साथ ली टर्बो ग्रैनी जलने लगती है जिसके चलते साइको कहने लगती है कि तुम सच्च्च पे काफी ज़ाधा तेज हो और मुझे मालूम था कि तुम मेरे उपर इसलिए मैंने तुम्हारे लिए एक ट्रैप लगाया था और अब टर्बोग्रैनी उसी ट्रैप के अंदर फस चुकी थी टर्बोग्रैनी के आसपास एक सर्कल आ चुका था और अगर टर्बोग्रैनी ने उस सर्कल के बाहर कदम भी रखा तो वो जल जाएगी साइको ने सर्क करकर नहीं रख सकती लेकिन सैको कहने लगती है मैं तुम्हें कहत करकर रखना भी नहीं चाहती मैं तो तुम्हें मारना चाहती हूँ जिसके चलते सैको वेसबोल बैट की मंदद से टर्बो ग्रैनी की दोलाई करने लगती है और अपनी पैंसिल यूज करने के साथ ही सरकल के बाहर एक और सरकल बना दीती है और इतने से सरकल के अंदर टर्बो ग्रैनी की स्पीड पूरी तरह से बेकार है जिसके चलते टर्बो ग्रैनी साइको को एक बुढ़िया कहने लगती है और सैको कहने लगती है कि तुम भी एक बद्धी बुढ़िया ही हो जिसके चलते टर्बो ग्रैनी जलकर खत्म हो जाती है और कुछी देर के अंदर मूमो को अपने रूम के अंदर होश आता है और वो भागते हुए सीधा नीचे आती है जहां पर उसे मालूम चलता है कि उसकी ग्रैनी सैको तो आराम से टीवी पर कार्टून देख रही थी सैको आप मूमो से पूसे लगती है कि क्या तुम किसी भूतिया जगा पर गई थी और मूमो बताने लगती है कि वो नहीं बलकि उसका एक दोस्त गया था और इसी विज़े से उसे एक कर्स लग गया लेकिन सैको तो बेफकू वो की तरह हसने लगती है जिसके चलते मूमो पूसे लगती है कि आखिर म तो के उपपर भी विश्वास नहीं था जिसके चलते मोमो अपना सर जुकाते हुए सैको से माफी माँगने लगती है और मोमो पूसे लगती कि आखिर ओकारू कहां पर है और सैको कहने लगती कि बाहर श्राइन के अंदर जाकर देखो जिसके चलते मोमो गुस्से में कहने रहा था और मोमो को अपने सामने देख ओकारू भी काफे ज़्यादा खुश था क्योंकि उसे लग रहा था कि उसने टर्बू ग्रैनी बन कर मोमो को मार दिया होगा जिसके चलते मोमो फिर से दर्वाजा बन कर दीती है और गुसे में कहने लगती है बेवकूफ तु यहाँ प परेशान हो गई थी और सेको कहने लगती है कि क्या तुम इससे पसंद करती हो लेकिन मोमो कहने लगती है कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है बलकि टर्बो ग्रैनी ने इसका केला चुरा लिया है और जब तक इसे अपना केला नहीं मिलेगा तब तक इसका कर्स खतम नहीं होगा और क्योंकि इस चीज की जिम्मेदार मोमो है तो वो उसकी मदद करना चाहती है। मोमो सैको को बताने लगती है कि वो एक यूएफो के अंदर फस गई थी जहां पर मोमो ने अपनी साइकिक पावर्स को यूज किया था। लेकिन सैको कहने लगती है कि यूएफो जैसा कुछ नहीं होता और मोमो कहने लगती है कि कल तक मुझे भी ऐसा ही लगता था। जिसके चलते सैको कहने लगती है टर्बो ग्रैनी ने पुराने समय के अंदर काफे सारा खौफ फिलाया हुआ था। और जब सैको को मालूं चला कि टर्बो ग्रैनी टर्नल के अंदर रहती है तो वो भी वहाँ पर गई लेकिन टर्नल के असपास काफे ज़दा स्पिरिच्वल पावर मौजूद थी। नहीं मानता और मौमो फैसला करती है कि वो उकारु की मदद जरूर करीगी और साइको कहने लगती है कि तुम्हें तो प्यार हो गया। और मुमो कहने लगती कि मैं तो एक्टर केंटा का कुरा की बात कर रही हूँ जिसके चलते सैको कहने लगती है तर्बो ग्रैनी को अपनी स्पीड के उपर काफी ज़ादा गमंड है तो तुम्हें उसे पकडम पकड़ाई के लिए चैलेंज करना होगा और अगर हम उसे भगाते हुए शहर के बीचो बीच लेकर आ गए तो वो कमजोर हो जाएगी और शायद फिर हम उसे हरा सकें और मुमो कहने लगती कि कि आहम इस तरह का बेरे टरनल के बाहर नहीं लगा सकते और सैको कहने लगती कि हर जगा के देवता अलग-अलग होते हैं और अगर सैको शहर के बाहर चली गए तो वो इस पावर को यूज नहीं कर पाएगी टर्बो ग्रैनी को हराने का सिर्फ एक ही तरीका है उसे अपने इलाके के बाहर ले कर आना और आज से ही उकारू को भागने की तैयारी करनी चाहिए लेकिन मुमो कहने लगती कि उकारू के शरीर में तो बिल्कुल भी स्टैमिना नहीं है जिस वज़े से उसे भी उसके साथ रहना होगा और सेको कहने लगती है कि तुम्हें मुमो को अपने कंधे पर उठा कर भागना होगा जैसर जैसे आजी से एक्सराइस करना और ट्रेनिंग करना शुरू कर दो साथ ही मुमो को भी अपनी साइकिक एनरजी बढ़ानी होगी जिसके चलते सेको कहने लगती है कि तुम दुनों को अब सो जाना चाहिए क्योंकि कल से तुम्हारी ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी जिसके चलते ओकारू कहने लगते है कि तुम्हारी ग्रैनी तो काफे ज़ादा जवान है और ओकारू उस UFO वाली लड़ाई के लिए भी माफी माँगने लगता है क्योंकि वो उस लड़ाई के अंदर जादा साथ नहीं दे पाया लेकिन अब मैं अच्छे से तयारी करूँगा तो मेरी दोस्त बने रहा न लेकिन मॉमो कहने लगती कि ऐसा कुछ भी नहीं है और ओकारू केने लगता है तो आखिर तुमने मेरे चैरे पर दरवाजा बंद क्यों किया जिसके चलते ये दुनों ही लड़ाई करना शुरू कर देते हैं और अगले दिन सेको टीव पर एक निउस देख रही थी जिसमें उसने उस लड़के के बारे में सब कुछ सही बताया था उस लड़के की पोल खुल गई थी और वही शोग के अंदर जूट बोल रहा था जिसके चलते मॉमो उकारू के लिए चाय ले कर जाती है लेकिन उकारू को तो वाश्रूम यूज़ करना था जिसका मतलब उकारू को श्टायन से बाहर निकलना होगा और अब अगर मॉमो और उकारू के बीच में कोई दिवार आ गई तो उकारू टर्बो ग्रैनी के अंदर तकदील होने लगेगा यानि कि मॉमो को उकारू के साथ आना होगा जो कि ये दुनों ही नहीं चाते और सैको मॉमो से पूसे लगती है आखिर वो टर्बो ग्रैनी का कर्स कंट्रोल कैसे कर पाती है और मॉमो कहती है कि उसे उकारू के आसपास एक औरा दिखता है और अपने हाथों को दबाने के साथ ही वो टर्बो ग्रैनी की कर्स को भी दबा देती है साथ ही उसे ये औरा हर इंसान के अंदर और पौधो और पत्थरों के अंदर भी दिखाये देता है और एक कम दायरे के अंदर वो पत्थरों को भी इदर से उठा कर उधर फेक सकती है मॉमो कहने लगती है कि जब ये पावर जागी थी तो मैं और भी ज़्यादा एरिया के अंदर अपना कंट्रोल जमा पाती थी जैसके चलते साइको कहने लगती है कि अपनी आखे बन कर दो और अपने बाकी के सैंसेश से भी और आखो फिल करने की कोशिश करो लेकिन मॉमो के आख बन करने पर ओकारू टर्बो ग्रेनी के अंदर तक्दील हो जाता है जिसके चलते मोमो फिर से उसे कंट्रोल में लेकर आती है और ओकारू कहने लगता है कि अब उससे कंट्रोल नहीं हो रहा और वो भागते हुए सीधा मोमो के घर की दरफ जाने लगता है और मोमो भी उससे रोखने की कोशिश करने लगती है लेकिन ओकारू तो सीधा वाश्रूम के अंदर गुसकर अपना काम करने लगता है और मॉमो को भी उसे ये काम करते हुए देखना पड़ता है और ओकारू को यहाँ पर सच्विश्च में काफे ज़्यादा शर्माने लगती है जिसके चलते सैको मॉमो से कहने लगती है अब तुम्हें अपनी अनरजी को और भी ज़दा बढ़ाना होगा लेकिन अचानक से बाथरूम के अंदर से टर्बो ग्रैनी आ जाती है जिसने अब सैको को फ्रीज कर दिया था साथ ही सैको की नाक से अब खोन भी निकलने लगते है और तर्बो ग्रैनी मॉमो से कहने लगती है ओकारू का करस एक फाइरस की तरह है और ओकारू ने जिस जिसको भी देखा है तर्बो ग्रैनी उससे मार सकती है और आज रात मोमो को टर्बो ग्रैनी से मिलने के लिए उस टरनल के अंदर आना होगा वरना वो उकारो के आज पास मौजूद सभी लोगों को खत्म कर देगी और अचानक से टर्बो ग्रैनी वहाँ से चली जाती है और फिर से हर चीज नॉर्मल हो जाती है और सैको होश में आने के साथ ही देखती कि उनके गर का तालिसमान जल चुका था और मोमो सैको को अफसारी बाते बताने लगती है और रात के समय सैको इन दुनों को काफ़ी खास कपड़े पैनाती है क्योंकि ये दुनों फिर से टर्नल के अंदर जाने वाले थे ये कपड़े काफ़े ज़दा ओल फैशन थे लेकिन ये आत्मा उसे इनकी रक्षा करेंगे और ये दुनों ही एक ट्रेन पकड़ का टरनल की तरफ जाने लगते है और ट्रेन के अंदर मोमो को टर्बो ग्रैनी के उपर काफ़े ज़दा गुसा आ रहा था क्योंकि टर्बो ग्रैनी ने मोमो की ग्रैनी को मारने की धमकी दी थी लेकिन मोमो ट्रेन के अंदर फिर से मौडरन कपड़े पहन लेती है जिस सब के चलते ये एपेसोड भी यहीं पर खत्म हो जाता है तो आखिर आप लोगों को ये एपेसोड कैसा लगए ये कॉमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना साथ ही इस चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ ही वीडियो को भी लाइक कर लेना और आखिर में नोटिफिकिशन बैल कॉन करना मत भूलना ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नोटिफिकिशन आप लोगों से मिसना हो तो अब मिलते हैं इसी टाइप के और किसी एमेजिंग वीडियो के अंदर तब तक के लिए बाई अवरिवन